Congress party आलाकमान सोनिया गांधी ने navjot singh sidhu को लेकर फैसला क्या सुना दिया, कैप्टन अमरिंदर की तो नींद ही उड़ गई। कैप्टन अमरिंदर को बहुत बड़ा झटका लगा और कैप्टन अमरिंदर ने ये सोचा भी नहीं था कि सोनिया गांधी उनके साथ इतना बड़ा धोखा कर देंगी। जी हां, आपको बता दें कि कैप्टन अमरिंदर ने यह पहले ही तय कर लिया था कि navjot singh sidhu को पार्टी में कोई बड़ी जिम्मेदारी नहीं दी जाएगी, क्योंकि जब तक navjot singh sidhu अपनी गलती की माफ़ी नहीं मांगते तब तक ना तो पार्टी में उन्हें बड़ी जगह दी जाएगी और ना ही कैप्टन अमरिंदर सिद्धू से मुलाकात करेंगे। लेकिन बिल्कुल इसके उलट होता दिखाई दिया। सोनिया गांधी ने ना सिर्फ कैप्टन का भरोसा तोड़ा, बल्कि कुल मिलाकर देखा जाए तो navjot singh sidhu पर भरोसा जताकर ये बता दिया कि आगामी समय में तुम्हें ही पंजाब कांग्रेस की बड़ी जिम्मेदारी संभालनी है और तुम्हें ही आगे चलकर पार्टी की देखरेख भी करनी है। यही वजह है कि इस वजह को देखते हुए कैप्टन अमरिंदर अब पूरी तरह सोनिया गांधी के खिलाफ दिखते नजर आ रहे हैं। अगर देखा जाए तो पंजाब कांग्रेस में चल रही उठापटक अब प्रधान बनाए जाने के बाद भी रुक नहीं रही है। मिली जानकारी के मुताबिक बीते दिनों navjot singh sidhu को हाईकमान की तरफ से प्रदेश अध्यक्ष बनाए जाने के बाद अब मुख्यमंत्री सिंह भी एक्शन में आ गए हैं। मिली जानकारी के मुताबिक अब मुख्यमंत्री captain amarinder singh ने अपने घर में कांग्रेस के सभी नेताओं को लंच पर बुला लिया है। मुख्यमंत्री ने सभी सांसद और विधायकों को लंच का न्योता दिया है। कहा जा रहा है कि इस लंच डिप्लोमेसी के जरिए कैप्टन अमरिंदर सिंह कुछ बड़ा फैसला ले सकते हैं। इतना ही नहीं, इस अहम मीटिंग के दौरान navjot singh sidhu पर भी कोई फैसला लिया जा सकता है। अगर देखा जाए तो जिस तरह कैप्टन अमरिंदर पार्टी आलाकमान सोनिया गांधी और नवजोत सिंह सिद्धू से नाराज़ है, ऐसे में कैप्टन अमरिंदर अपना मुख्यमंत्री पद छोड़ सकते हैं। खबरें यहां तक सामने आ रही हैं कि अपने मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देने के बाद कैप्टन अमरिंदर आगे भी बड़े कदम उठाने वाले हैं। दरअसल अगर देखा जाए तो बीते कुछ समय पहले ही कैप्टन अमरिंदर ने कांग्रेस पार्टी आलाकमान सोनिया गांधी को कड़े लफ्ज़ों में ये चेतावनी दे दी थी कि पंजाब कांग्रेस के मसले पर सोनिया गांधी बिल्कुल भी दखल ना दे। अगर सोनिया गांधी पंजाब कांग्रेस के मसले पर दखल देती हैं तो वो पार्टी का साथ छोड़ देंगे। कैप्टन ने तो यहाँ तक कहा था कि वो अपने मुख्यमंत्री पद से भी इस्तीफा दे सकते हैं। अगर देखा जाए तो कैप्टन अमरिंदर ने अचानक लंच पार्टी दोबारा ऑर्गेनाइज की है और पार्टी के कई बड़े नेताओं को इसमें शामिल करवाया गया है। इससे साफ पता चल रहा है कि अब navjot singh sidhu को बड़ी जिम्मेदारी मिलने के बाद कैप्टन की बारी है और कैप्टन ने अगर अपने मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया तो पंजाब कांग्रेस को बहुत बड़ा झटका लगेगा। ना सिर्फ पंजाब में कांग्रेस को चुनाव में बड़ी शिकस्त का सामना करना पड़ेगा, बल्कि अगर देखा जाए तो इसका फ़ायदा विपक्षी पार्टियां आसानी से उठा सकती हैं। खबरें हैं कि कैप्टन के मीडिया सलाहकार ने ट्वीट कर जानकारी दी है। मुख्यमंत्री की तरफ से कोई भी ऐसा फैसला अभी फ़िलहाल नहीं लिया गया है। उन्होंने साफ इनकार किया कि कैप्टन अभी किसी भी विधायक और मंत्री के साथ मुलाकात नहीं कर रहे हैं, लेकिन जिस तरह से देखा जाए तो कहीं ना कहीं जिस तरह के हालात यहाँ पर दिखते नज़र आ रहे हैं उसका साफ मतलब ये है कि फ़िलहाल अब सीधे तौर पर कैप्टन अमरिंदर पार्टी में बड़ा कदम उठाने की सोच रहे हैं, क्योंकि जिस तरह देखा जाए तो कैप्टन अमरिंदर ये पहले कह चुके थे कि navjot singh sidhu को अगर पार्टी में बड़ी जगह मिलती है तो वो पार्टी का साथ भी छोड़ सकते हैं और अपनी मुख्यमंत्री पद से भी इस्तीफ़ा दे सकते हैं। अगर अपने मुख्यमंत्री पद से कैप्टन अमरिंदर इस्तीफ़ा देते हैं तो सोनिया गांधी के लिए बहुत बड़ी परेशानी खड़ी हो जाएगी, क्योंकि अभी तक पंजाब कांग्रेस में ऐसा कोई नेता नहीं है जिसे मुख्यमंत्री का दावेदार बना दिया जाए। यहाँ तक कि देखा जाए तो कैप्टन के इस कदम से पंजाब कांग्रेस पूरी तरह लड़खड़ा जाएगी और पार्टी जीतने के बजाय चुनाव में बुरी तरह हार का सामना करना पड़ेगा। हालांकि अगर देखा जाए तो जिस तरह से कैप्टन अमरिंदर भी तमाम तरह की रणनीति बनाते दिखाई दे रहे हैं, इसके साथ ही अगर देखा जाए तो जिस तरह से स्थितियां अलग होती नज़र आ रही हैं, इसका साफ मतलब ये है कि कैप्टन अमरिंदर भी अब पूरी तरह से फुल मूड में नज़र आ रहे हैं। हालांकि अगर देखा जाए तो कैप्टन अमरिंदर अभी फूक फूक के कदम रख रहे हैं, लेकिन जिस तरह से स्थितियां बन रही हैं उससे साफ पता चल रहा है कि कैप्टन अमरिंदर अब पूरी तरह समझ चुके हैं कि वो पार्टी में अकेले हैं और पार्टी के नेताओं का साथ ही उनके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगा। दरअसल अगर देखा जाए तो जिस तरह से कैप्टन अमरिंदर पार्टी के कई नेताओं को इकट्ठा कर रहे हैं और लगातार मीटिंग्स भी करने की जो स्थिति है वो चल रही है, इसका मतलब ये है कि हालात अब पंजाब कांग्रेस में भी अलग होते नज़र आ रहे हैं। यानी कि जिस तरह से स्थितियां बन रही हैं उसका साफ मतलब ये है कि अब कैप्टन रुकने वाले नहीं हैं और कैप्टन अब सीधे तौर पर बड़ा फैसला लेकर ही मानेंगे। वैसे आपको बता दें कि फ़िलहाल स्थिति जो है वो ये देखने को मिल रही है कि कैप्टन अमरिंदर ने बीते दिनों पहले भी लंच पार्टी का प्रोग्राम बनाया था जिसमें पार्टी के कई नेता मौजूद थे। यहाँ तक कि बाजवा जैसे नेताओं को भी बुलाया गया था और ये कहा गया था कि अगर इस मीटिंग में सिद्धू के खिलाफ बड़ा कदम उठाया जाएगा तो ही पार्टी आलाकमान तक बड़ा संदेश जाएगा। अगर देखा जाए तो फिलहाल पंजाब कांग्रेस का मसला अब उलझने सुलझने की जगह उलझता हुआ दिखाई दे रहा है। आपको बता दें कि navjot singh sidhu ये पूरी कोशिश कर रहे हैं कि किसी भी तरह से पार्टी के अंदर एक बड़े स्तर पर नेताओं को अपने साथ जोड़ा जाए और पार्टी के नेताओं के साथ मुलाकात की जाए। जिस तरह से हालात दिखते नज़र आ रहे हैं उसका साफ सीधा मतलब ये है कि कहीं ना कहीं अब स्थितियां उलट होती दिखाई दे रही। वैसे आपको बता दें कि फ़िलहाल पंजाब कांग्रेस में नेताओं के बीच जो गड़बड़ी चल रही है और जिस तरह मंत्रियों के बीच अलग ही स्थिति देखने को मिल रही है, इससे मामला काफ़ी हद तक अलग हो चुका है। वैसे आपको बता दें कि कैप्टन अमरिंदर का सोनिया गांधी से नाराज़ रहना और खबरें आना कि वो अपने मुख्यमंत्री पद से इस्तीफ़ा दे सकते हैं, इसका मतलब है कि पंजाब चुनाव से पहले कांग्रेस में बहुत बड़ा सियासी बवाल खड़ा होने वाला है और अगर ये सियासी बवाल ज़्यादा बढ़ जाता है तो सोनिया गांधी के लिए मुश्किलें खड़ी हो जाएंगी, क्योंकि सोनिया गांधी को पार्टी संभालना बहुत मुश्किल हो जाएगा। एक तरफ navjot singh sidhu की नाराज़गी है तो दूसरी तरफ कैप्टन अमरिंदर की। हालांकि navjot singh sidhu की नाराज़गी अब बहुत हद तक कम हो गई है, लेकिन कैप्टन की नाराज़गी बढ़ गई है। कैप्टन की नाराज़गी बढ़ने से साफ पता चल रहा है कि सीधे तौर पर कैप्टन अब पूरी तरह से एक्शन में दिखते नजर आ रहे हैं। और अब देखना ये होगा कि आगामी समय के अंदर कैप्टन अमरिंदर जो लंच पार्टी का प्रबंध करने वाले हैं, इस लंच पार्टी में पार्टी के कौन से बड़े नेता शामिल होंगे और किन किन मुद्दों पर चर्चा हो सकती है और कैप्टन का क्या फैसला होगा। ऐसे में कैप्टन की लंच जो पार्टी होने वाली है, इसको देखते हुए सोनिया गांधी की भी नींद फिलहाल उड़ती नजर आ रही है। हालांकि अगर देखा जाए तो कैप्टन अब रुकने वाले नहीं हैं और वो सीधे तौर पर पार्टी आलाकमान के खिलाफ जाकर ही कदम उठाते दिखाई देंगे। SPN9 news room की रिपोर्ट।